खबरों में आगे बढ़ेंगे। जम्मू कश्मीर के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना ने राजौरी में हुए atanki hamla पर कहा कि आतंकियों को जल्द ही उनके अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। इस दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना ने News1India से खास बातचीत की है, वो आपको सुनाते हैं।
और ढांगरी गांव के साथ साथ Ravinder raina भी आज रोए।
देखिए, ये ढांगरी मेरा अपना गांव है, मैंने यहाँ 10 साल गुजारे हैं। ढांगरी हो, सरानू हो, पोठा हो, बल अड़गी दलोड़ी हो, कलालकस खाजमोला भिंडी बडून हो, मुरादपुर दलोगड़ा या डूंगी नारिया चिंगस का एरिया, रजौरी का एरिया हो, थन्ना मंडी दराल मंजाकोट मेंढर सुरनकोट पुंछ हो, इस एरिए में 10 साल मैंने काम किया और हर घर में मैं रहा हूँ, हर घर का पानी मैंने पिया। मुझे बड़ी तकलीफ है। और ये नौजवान, ये बच्चे आज छः छः लाशें शमशान घाट में,
क्या इन बेगुनाहों का जान का बदला लिया जाएगा?
उनकी चिताएं जल रही हैं। ये जो जघन्य अपराध महापाप पाकिस्तान के आतंकवादियों ने किया है, जमीन के पाताल से भी निकालकर सूद समेत इस नरसंहार का बदला हम लेंगे और हम सबको मिलकर लड़ना पड़ेगा। क्या हिंदू, क्या मुसलमान, क्या सिख, क्या ईसाई, गोली ये नहीं देखती है कि कौन हिंदू है तो कौन मुसलमान। गोली इंसान का कत्ल करती है। इंसानों का कत्ल बंद होना चाहिए। इसके लिए हर इंसान को एक होकर इस जंग के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, पाकिस्तान की इन साजिशों के खिलाफ लड़ना पड़ेगा।
रैना साहब, पहचान पत्र देखकर उन्हें गोली मारी गई।
ये टारगेटेड किलिंग है, टारगेटेड किलिंग है। ढांगरी के लोग बड़े देशभक्त लोग हैं। ढांगरी के नौजवानों ने खुद वीडीसी के गने उठाकर यहाँ आतंकवादियों को मार मुकाया है। ढांगरी के फौजी हों जो रिटायर हैं या जो फौज में काम करने वाले लड़के हैं हमारे, या यहाँ के जो नौजवान हैं, मैं खुद यहाँ 10 साल रहा हूँ, मैंने देखा इस पूरे दरिया की रैकी पेट्रोलिंग यहाँ के नौजवान करते थे। यहाँ का नौजवान दलेर और देशभक्त है। तिरंगा झंडा 15 अगस्त और 26 जनवरी को जहाँ जो जश्न होता है, कभी आके देखो यहाँ। लेकिन बड़ा जुल्म किया है इन कायरों ने, रात के अंधेरे में छिप कर वार किया है। सामने से वार करते चीर के रख देते हम इनको।